Hello friends, we are back with another new video.
Hello friends, we are back with another new video. It's me Naila Khan.
It's me Shaila Khan. दोस्तों आज हम जिस वीडियो पर रिएक्ट करने वाले हैं वो SHIV SHAKTI, ये वो, अ, मून का जो साउथ पोल है जिसके ऊपर chandrayaan 3 की लैंडिंग की है। पूरी दुनिया आज से उसको SHIV SHAKTI ही मानेगी और उस, अ, पॉइंट का नाम SHIV SHAKTI डिक्लेयर कर दिया गया है।
हम्म।
इंडिया के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है, लेकिन ये हुआ कैसे और क्या सारी ही कंट्रीज दुनिया की इसको SHIV SHAKTI ही मानेगी? वीडियो देखते हैं, बट स्टार्ट करने से पहले
हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, इंस्टा पर फॉलो कर लिया करें। So let's start the video.
उम्मीद करता हूँ होली आप सबकी बहुत अच्छी गई होगी। Happy Holi to all of you.
हाँ।
Now एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज सामने आई है जो भारत के फ्यूचर को बड़े स्केल पर इंपैक्ट करेगी।
क्या?
यहाँ पे आप देख पाएंगे इस टॉपिक से रिलेटेड बहुत सारे आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं कि अब यह
अच्छा,
हम्म।
बात ऑफिशियल हो चुकी है, इंटरनेशनल कम्युनिटी भी अब अप्रूव कर चुकी है कि जो स्थल जहां पर chandrayaan 3 की लैंडिंग हुई थी, इस एरिया को अब पूरी दुनिया बुलाएगी SHIV SHAKTI। ये एक बहुत ज्यादा मैं कहूंगा पॉजिटिव स्टेप है इंडिया के लिए।
ओके,
और आप नोट कर पाओगे जो हेडलाइंस है आर्टिकल की, वहां पर यह लिखा है कि इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने ये बात रिकॉग्नाइज करी है। और मैं आपको दिखाता हूं अभी कि उन्होंने लिखा क्या है। बहुत ज्यादा सुंदर शब्दों का इस्तेमाल किया है SHIV SHAKTI को डिस्क्राइब करने के लिए भी। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ये डेवलपमेंट भारत के फ्यूचर के लिए इंपॉर्टेंट क्यों है। लूनर इंडस्ट्रियलाइजेशन जब इन द फ्यूचर होगी तब उस वक्त आईएयू का क्रिटिकल रोल क्यों रहने वाला है, और मोर इंपॉर्टेंटली कितने कंट्री हैं जो हो सकता है कि SHIV SHAKTI नाम को रिकॉग्नाइज ना करें, उनमें से कुछ कंट्रीज PAKISTAN, अफगानिस्तान भी क्यों हो सकते हैं। तो डिस्कस करते हैं सारा टॉपिक इन डेप्थ। ओके, तो इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन, इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे फ्रांस की राजधानी पेरिस में। बहुत ही इंपॉर्टेंट संगठन है ये। 80 से ऊपर कंट्रीज यहाँ पर मेंबर हैं। ऑब्वियसली इंडिया भी यहाँ पर एक मेंबर कंट्री है।
ओ,
और ये लोग सिर्फ नामकरण नहीं करते कि किसी साइट का नाम किसी कंट्री ने दे दिया, उसको सिर्फ ऑफिशियल बनाने का काम नहीं है इनका। ये लोग देखिए स्पेस का जो डेटा है इसको पब्लिक के सामने रखना, रिसर्च करना, एनालिसिस करना, स्पेस की फील्ड में ये लोग बहुत कुछ करते हैं। और मैं आपको दिखाना चाहता हूँ जो कंबाइंड वेबसाइट है नासा, आईयूए और यूएसजीएस की, यहाँ पे आप देख पाओगे ये नोटिफिकेशंस है यहाँ पर कि हाल ही में किस प्लैनेट या फिर किस सैटेलाइट का कौन सा एरिया है जहां पर नया नाम रखा गया है।
अच्छा,
यहाँ पे आप देख पाओगे नीचे लिखा है name approved for moon, moon के एक स्थल का नाम अप्रूव कर दिया गया है स्टेशियो SHIV SHAKTI। Usually statio as a prefix ये लोग यहाँ पर लगाते हैं। और आगे अगर मैं SHIV SHAKTI पे यहाँ पे क्लिक करूंगा ना तो ये एक प्रॉपर मैप दिखाते हैं मून का।
ओ, SHIV SHAKTI,
ये आप देख पाएंगे, ये बहुत ज़्यादा Proud Moment है इंडिया के लिए। ये अगर मैं जूम आउट करूं तो जो मून का साउथ पोल रीजन के करीब का एरिया है ना, यहाँ पे आप देख पाओगे जो साउथ पोल रीजन है मून का, वहां पर ये जो इलाका है अब इसे फॉरएवर बुलाया जाएगा SHIV SHAKTI। एक ज़्यादा बेटर व्यू के लिए आप जो आइडिया है ले सकते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है SHIV SHAKTI पॉइंट और पूरी दुनिया इसको अब यही बुलाएगी। वैसे मैं आपको यही बता दूं कि 2007-8 में जब भारत ने चंद्रयान वन लॉन्च किया था। ना चंद्रयान वन में आपको पता होगा, एक तो था ऑर्बिटर और एक था इम्पैक्ट लैंडर। हमने इंटेंशनली क्रैश लैंड करवाया था एक इक्विपमेंट को मून के सरफेस पर। तो वो जो लैंडिंग हुई थी ना, उस टाइम हमने नाम रखा था उस पॉइंट का जवाहर स्थल, हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री के सम्मान में जवाहर स्थल।
अच्छा।
तो ये था चंद्रयान वन का। ये एरिया भी वैसे आपको मून के सदर्न पार्ट में ही मिलेगा, मगर शिव शक्ति देखिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा एज ए स्पॉट, क्योंकि ये वो एरिया है जहाँ पे हमने एक रोवर चलाया है मून के सरफेस पर। इंडिया चौथा देश बना था ये करने वाला। ना यहाँ पे आप देख पाओगे शिव शक्ति का मतलब क्या है ना,
क्या बात।
और शिव शक्ति सनातन से भी और
ये इस यूएन
हम्म।
इंडिया से भी।
यूएस की जो एक कोलैबोरेशन वाली वेबसाइट है, यहाँ पे इसके बारे में लिखा गया है। और पूरी दुनिया के जो एस्ट्रोनॉमर्स हैं, जो स्पेस की फील्ड में लोग जिज्ञासा रखते हैं, सब लोग इसको पढ़ेंगे। This is proud moment for India, क्योंकि ना सिर्फ हम अपनी जो साइंटिफिक पावर है दुनिया के सामने रख रहे हैं, साथ ही साथ हमारी जो धरोहर है, जो हमारी हिस्ट्री है, जो हमारा कल्चर है, वो भी दुनिया के साथ शेयर कर रहे हैं। और एक बार यहाँ पर नोट करना, जो ओरिजिन वाला पार्ट है ना, यहाँ पे शिव शक्ति का मतलब क्या होता है ये हमने दुनिया को बताया है। यहाँ पे लिखा है compound word from Indian mythology that depicts masculine Shiv and feminine Shakti. Shiv Shakti देखिए जो डुअलिटी है नेचर के, मैस्कुलिनिटी और फेमिनिटी दोनों को रिप्रेजेंट करती है। अपने आप में बहुत ज़्यादा सुंदर बात है कि हमने दुनिया के सामने जब अपना कल्चर रखा, अपनी हिस्ट्री रखी, हमने एक आप कह लीजिए मैस्कुलिनिटी और फेमिनिटी दोनों को इंपॉर्टेंस देते हुए शिव शक्ति नाम चूज किया है। अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपका ये आएगा कि अब ठीक है पूरी दुनिया ही इसको एक्सेप्ट करेगी ना? वेल नॉट नेसेसरीली. याद है मैंने आपको कहा था कि इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन के 80 से ऊपर मेंबर हैं, मगर कई कंट्रीज हैं जो यहाँ पर मेंबर ही नहीं है।
हम्म।
उनको एक्चुअली जो भी नाम ये लोग रखते हैं ना, शायद ये कंट्रीज रिकॉग्नाइज भी ना करे। क्योंकि एक बार जो ये वर्ल्ड मैप है ये देखो, जो भी आपको ग्रीन स्टेट्स यहाँ पे आपको दिख रही है ना, ग्रीन कंट्रीज, ये सब आज के समय आई ए यू के नेशनल मेंबर कंट्रीज हैं। और फिर आपको जो कंट्रीज दिख रही हैं ग्रे में, ये मेंबर कंट्रीज नहीं है।
Pakistan.
जो पिंक कंट्रीज यहाँ पे आपको दिख रही हैं, इनकी मेंबरशिप सस्पेंड कर दी गई है या फिर इनको ग्रुप से निकाल दिया गया है इनडेफिनेटली। इनमें आपको ईरान मिलेगा, सऊदी अरेबिया मिलेगा, आप नोट कर पाओगे सीरिया भी यहाँ पर है, North Korea भी यहाँ पे आपको मिलेगा। किसी ना किसी कारण की वजह से इन सब कंट्रीज को निकाला गया है। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि जो कंट्रीज आई ए यू के मेंबर हैं वो तो डेफिनेटली मून
नहीं, कभी नहीं दे सकते।
हम्म।
के उस एरिया को शिव शक्ति ही कहेंगे जहां पर chandrayaan 3 की लैंडिंग हुई थी। बट जो नॉन मेंबर कंट्रीज हैं उनका क्या? क्या कल को वो उस एरिया को कुछ और नाम दे सकते हैं? This remains to be seen. अब क्योंकि इन दी एंड यहाँ पे कंट्री की जो खुद की पॉलिसी है उस पर डिपेंड करेगा कि उस इलाके को वो क्या नाम देते हैं। That will be very important. और अगर यहाँ पे आपका क्वेश्चन ये है कि हमें इतनी चिंता करने की क्या आवश्यकता कि कोई इसको शिव शक्ति बुलाए या ना बुलाए, मैं वैसे आपको ये बता दूं, देखो आने वाले पच्चीस सालों में आप देखोगे लूनर इंडस्ट्रियलाइजेशन का दौर स्टार्ट हो जाएगा। मून पर जो रिसोर्सेज हैं उन पर कंट्रीज अपना हक जमाना स्टार्ट कर देंगे। मैं सरप्राइज नहीं होऊंगा, हालांकि मोस्ट प्रॉब्ली तब तक मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, मर जाऊंगा तब तक तो खैर बहुत टाइम हो जाएगा, बट एक टाइम आएगा इवेंचुअली जब मून के रिसोर्सेज को लेकर अर्थ में कॉन्फ्लिक्ट हो सकती है। It can very much happen. तो आज के समय ना मून के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर कंट्रीज जो अपना नाम रखवा रही है, अपने कल्चर से उस पॉइंट्स को एसोसिएट करवा रही हैं, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। आगे आने वाली जनरेशन याद रखेंगी कि शिव शक्ति जो हमारे पूर्वज थे, जो एक पुरानी जनरेशन थी इंडियंस की, उन्होंने ये लूनर लैंडर यहाँ पर भेजा था और इंडिया दावे से कह सकता है कि दिस इज शिव शक्ति, ये एरिया इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए और पर्पसेस के लिए कल को इंडिया को मिलना चाहिए।
अच्छा।
तो फॉर द टाइम बीइंग चाहे इसकी इंपॉर्टेंस आपको इतनी ना लग रही हो, in the future this will matter a lot.
क्या बात।
हम्म।
और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आंसर आप सब लोग करोगे कमेंट सेक्शन में कि हाल ही में द ऑर्डर ऑफ ड्रुक ग्यालपो ये अवार्ड किस कंट्री ने बिस्टो किया है इंडिया के प्राइम मिनिस्टर पर। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, भूटान, नेपाल, मालदीव्स या फिर साउथ कोरिया। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, जो लोग सही आंसर देंगे मैं कोशिश करूंगा कि उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूं।
तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो और प्रशांत धवन सर की जितनी भी वीडियोस होती हैं, पहले World Affairs पे थे, उसके बाद स्टडी आईक्यू पे ही आए हैं, तो आ, बड़ी इंफॉर्मेशन होती है और बड़ा एक कहते हैं ना ब्रीफ वीडियो में इतना कुछ बता जाते हैं।
हम्म।
मेरे लिए तो ये टर्म ही बड़ी नई थी कि लूनर इंडस्ट्रियलाइजेशन होगी और जमीन के लोग चांद के एसेट जो है उसको अपना मानेंगे और उस वक्त जो है पॉइंट होगा शिव शक्ति का।
हम्म। जबरदस्त।
और जाहिर है जहां पर इंडिया ने लैंडिंग की, इंडिया वो डिमांड करेगा कि भाई ये अब हमारा है।
हम्म।
तो अब जैसे इंडिया का वो मैन मिशन भी तो था जिसमें वो फोर एस्ट्रोनॉट्स को जी चांद के ऊपर जो है लैंड करवाएंगे।
हाँ, मैन मिशन भी था। वहां पे एक शादी भी तो हुई है अभी खला में,
नहीं नहीं वो खला में हुई थी, चांद पे नहीं हुई थी।
लेकिन फिर भी यार बड़ी बात है, लोग शादियों के लिए जा रहे हैं।
हाँ लेकिन चांद वाला तो कॉन्सेप्ट थोड़ा मुख्तलिफ है ना।
यार देखो जो मर्जी कॉन्सेप्ट हो, मैं वैसी बात करूं कि इंसान आज का इतना ज्यादा इंटेलिजेंट हो गया, जिस जिस चीज के बारे में इंसान कभी सोच नहीं सकता था, आज हमें वो चीजें देखने को मिल रही हैं और उस पे लोग जा भी रहे हैं, तो ये चीज बड़ी हैरत है।
हाँ कि क्या करूं कुछ नया। हाँ हाँ
तो इंसान से ज़हीन कुछ नहीं हो सकता यार।
बिल्कुल। और जैसे उन्होंने बात की शिव शक्ति का मतलब होता है कि मेल एंड फीमेल की जो पावर है वो दोनों इक्वली आ रही हैं, तो बहुत प्राउड की बात होगी तमाम इंडियंस के लिए कि चांद के ऊपर एक बड़ा अपना नाम बना पाया।
हाँ,
और ये ऑर्गेनाइजेशन में आप देख लें 180 कंट्रीज हैं और जिसके अंदर जो है ज़्यादातर जो है इसको शिव शक्ति ही मानेगी। जो ग्रे एरिया था आ, वो क्योंकि परमानेंट मेंबर नहीं है तो उनके मानने ना मानने से कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जो chandrayaan 3 था ना, ये इंडिया का बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था।
नहीं पड़ता।
Pakistan में और पूरी दुनिया में इंडिया को इस वजह से बहुत ज़्यादा अब साइंस एंड टेक्नोलॉजी में इम्पोर्टेंस दी जाती है, क्योंकि लोग कहते हैं कि यार टेक्नोलॉजी की क्या बात करते हो, वो तो आ, मून पे चले गए हैं।
चांद पे चले गए। हम्म।
हालांकि मून पे तो रशिया भी गया, चाइना भी गया, अमेरिका भी गया, लेकिन आ, इंडिया पहला ऐसा मुल्क था जो कि साउथ पोल के ऊपर उसने लैंड किया।
हम्म।
तो चांद पे जाना एक अलग बात है, साउथ पोल पे जाना एक अलग बात है। और यहाँ पर जिस तरह से उन्होंने चांद के सरफेस को एक्सप्लोर किया और स्मूथली लैंडिंग करवाई, और उसके बाद आप देखें कि इसरो के हर गुजरते दिन के साथ आप कारनामे, आदित्य एल वन उन्होंने लॉन्च किया जो कि जो है सन को स्टडी करेगा। तो यस, मैं भी ये कहूंगी कि आने वाले वक्तों में जब यहाँ की दुनिया साइंस और कहते हैं ना एआई के ज़माने से निकल के जब चांद की तरफ जाएगी, दूसरे प्लैनेट्स की तरफ जाएगी, तब इंडिया का उस वक्त बहुत बड़ा शेयर मार्केट में मौजूद होगा।
हम्म, मौजूद होगा।
तो यही मुल्कों की दोस्तों, बड़े मुल्कों की निशानियां होती हैं कि वो सौ साल पहले का सोच लेते हैं,
और वैसे भी तो भारत कहता है कि दो हज़ार सैंतालीस में मैं अपनी अपनी इकोनॉमी को भी उस लेवल पर ले जाऊंगा और नंबर वन पे भी आ जाऊंगा, तो वो इसलिए तो बोल रहे हैं और वो हमें नजर भी आ रहा है,
अपनी इकोनॉमी को नजर आ रहा है। और ये जो स्पेस का जो या फिर जमीन से दूसरे प्लैनेट्स तक का जो सफर है, इसमें वही कंट्रीज इंटरेस्ट ले रही हैं जो डेवलप्ड है।
बहुत बड़ी बात है यार। हम्म।
डेवलपिंग कंट्री जैसे PAKISTAN हो गया, ये दाल रोटी से ही नहीं बाहर आ पा रही, इन्होंने क्या स्पेस मिशन करने, इन्होंने कहा चांद का कोई मिशन करना है, लेकिन यस इंडिया कर रहा है। और इंडिया आप देखें कि अमेरिका का जो नासा है उसमें भी 50 टू 60 परसेंट इंडियंस ही नासा को चला रहे हैं।
हाँ,
तो ये बहुत बड़ा एक मैं कहती हूँ ओनर वाली बात है और, और बड़ी अच्छी फीलिंग्स है कि हमने SHIV SHAKTI डिक्लेयर की है चांद के ऊपर, और आज से वो उस जगह को SHIV SHAKTI के नाम से और सनातन धर्म से भी उसको you know जोड़ा जाएगा।
क्या बात है, जोड़ा है।
एक इंडिया ने किया, दूसरा सनातनियों ने किया।
हम्म।
मुसलमान भी थे, हिंदू भी थे, और हिंदू तो हैं, मुसलमान ईसाई देख ले, लेकिन वो जो रिलीजन बेस्ड जो नेम है ना वो वही रहेगा।
वो तो वही रहेगा।
सो, अच्छा वीडियो था, मुझे बहुत पसंद आया। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में शेयर करें। मिलता है अगली वीडियो में। God bless you.